प्रधान मंत्री के खिलाफ अभध्र टिपड़ी करना एक किसान नेता को भारी पड़ गया और ये मामला किसी और ने नहीं बलकि जल्दी भाजपा कारेकरता बने फसाहत अली शानों ने दर्ज कराया है दरसल जिले में भारती किसान यूनियन के प्रदेश महासचीव हसीब एहमत का एक वीडियो वारल हुआ इस वीडियो में किसान नेता ने भाजपा कारेकरताओं के साथ साथ प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ जम कर बयान बाजी करते हुए अभध्र शब्दों का इस्तेमाल कर दिया इसी बात से नाराज होकर भाजपा कारेकरता फसाहत अली शानू सीधे थाना सिविल लाइन पहुँचे और यहां किसान नेता हसीव एहमत के खिलाफ मुकदमा दर्ज करा दिया बताया जा रहा है कि हसीव पर कई गंभीर धानाओं में मुकदमा दर्ज हुआ है आपको बता दें फसाहत अली शानू कभी सपा के कदावर नेता आजम खान के करीबी हुआ करते थे और चुनाओ से एन पहले ही उन्होंने सपा की साइकल से उतर गार भाजपा के कमल को थाम लिया इस बाबत जानकारी देते हुए रामपूर S.P. अशोक कुमार ने बताया कि किसान नेता ने कलिक्ट्रेट में धर्ना देने के दोरान प्रधान मंतरी मोदी पर अभध्र टिपड़ी की थी और अमर्यादित भाशा का प्रियोग किया था जिसकी वज़ा से हसीब एहमत के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है अब जो बिल्कुल ली करना ची इस तरह से तो जो नियम कारून की परेज में होगा वो करवेगे जाएगी कारून प्रा काम करेंगा उसमें साथ शिक्रत गिराएगी तुटाल परसर देने अगा और जो भी डागूमेंटरी उदेस्ट होगी जो भी आउर दोद्वी और दो अब हो मसा अब योग पंदी करत कर दो बेहर हाल हसीब एहमत के खिलाफ मामला दर्ज करके आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है वही लगातार बीजेपी कारेकर्ता लोक सभा चुनाओ साथने की तैयारियों में जुटे हुए हैं ये खबर हमारे समवाददाता खुर्शीद खान राजू के साथ शाहबाज खान ने कबर की है